आज हम बनाने वाले हैं पनीर के क्रिस्पी पकौड़े और इसकी ख़ास बात यह है कि ये लंबे समय तक क्रिस्पी बने रहते हैं। इसे आप हरी चटनी, सॉस या फिर चाय किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। Healthy Cooking में आप सभी का स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए पनीर। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है। इसे हम लंबे लंबे पीसेस में कट कर लेंगे और ध्यान रखें कि पनीर में मॉइस्चर ना हो। इसे हमें ज़्यादा थिक नहीं रखना है, इसलिए मैं इस तरीके से काट ले रही हूँ। ये आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से स्लाइस करके इनका इनको रेडी कर लिया है। अब हम इसके सीजनिंग के लिए मसाला तैयार करते हैं, जिसके लिए मैंने लिया है आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल दे रही हूँ और इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब इस मसाले को हम पनीर के ऊपर सीजनिंग करेंगे। इसे हमें हल्के हाथों से मिक्स करना है। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे हम साइड में रख देते हैं। अब हम लेंगे दो चम्मच बेसन। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और स्वाद के लिए थोड़ा सा नमक। इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक घोल तैयार कर लेते हैं। ये घोल हमारा ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला। ये आप देख सकते हैं किस तरीके से मैंने घोल तैयार किया है। इसे भी हम साइड में रख देते हैं। अब हम लेंगे आठ से दस काली मिर्च के दाने, थोड़ा सा अजवाइन और थोड़ा सा जीरा। इसे हम दरदरा कूट लेते हैं। इसे हमें ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं बनाना है, बस इसे हमें हल्का सा क्रश कर लेना है। ये आप देख सकते हैं मैंने इसे थोड़ा सा कूट लिया है। अब इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे एक प्लेट में। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे आधे कप के करीबन ब्राउन ब्रेड क्रम्स। इसे हम अच्छे तरीके से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे ब्रेड क्रम्स में ये मसाले डालने से जो बाहर का जो कोटिंग होगा वो भी काफ़ी टेस्टी बनेगी। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे पनीर का एक स्लाइस लेंगे, उसे हम घोल में डीप करेंगे। उसके बाद इसे हम ब्राउन ब्रेड क्रम्स का जो हमने तैयार किया है मसाला डाल के, उसमें हम इसे कोट कर लेंगे। इसी तरीके से यदि आप हाथ गंदा ना करना चाहते हो तो इस तरीके से आप फोक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर घोल में डिप करने के बाद इसे आप ब्रेड क्रम्ब से अच्छी तरह से कोटिंग कर लें।
इसी तरीके से हम बाकी के सारे पनीर को कोटिंग करके हमने यहाँ पे तैयार कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इसे दोबारा से ब्रेड क्रम्ब से इसे हम कोट करेंगे, जिससे कि जो हमारा पनीर का पकौड़ा है वो ज़्यादा लंबे समय तक क्रिस्पी बना रहेगा और खाने में भी काफ़ी टेस्टी लगेगा। यहाँ पे मैंने सभी को डबल कोटिंग कर लिया है। अब हम यहाँ पे तलने के लिए तेल गरम करेंगे। यहाँ पे मैंने सरसों तेल का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो कोई भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्टार्टिंग में हमारा जो गैस का फ्लेम है वो थोड़ा सा हाई रहेगा, पर जब ये थोड़ा सा सिक जाए तो फिर हम इसका फ्लेम को कम कर लेंगे और फिर धीमी आंच में इसे हम अच्छी तरह से सेकेंगे। इसे हम अच्छी तरह से सभी तरफ से पलट पलट के अच्छी तरह से हमें इसे सेकना है। यहाँ पे हमारे पकौड़े अच्छी तरह से सीख चुके हैं। अब इसे हम निकाल लेते हैं। इसे हम इस तरीके से निकाल लेंगे। ये खाने में काफ़ी टेस्टी होते हैं और ये काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार होंगे। फर्स्ट टाइम में ही आप इसे अच्छे से और काफ़ी सही तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। आप इसकी आवाज़ भी सुन सकते हैं कि ये कितना क्रिस्पी बना है। पनीर के ये क्रिस्पी पकौड़े आपके घर के बड़ों के साथ साथ बच्चों को भी काफ़ी पसंद आएगी। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। पनीर पकौड़े की रेसिपी यदि आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और Healthy Cooking Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। रेसिपी पूरा देखने के लिए धन्यवाद।